आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा OTG डिवाइस के बारे में कि OTG डिवाइस क्या होती है और इसे यूज़ करके कैसे आप अपने स्मार्टफोन यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है उसे बेटर बना सकते हो। इससे आपका स्मार्टफोन यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है और ज़्यादा बेहतर हो जाता है। तो OTG डिवाइस क्या होती है, इसे यूज़ करके आप USB पोर्ट को किसी भी मोबाइल पोर्ट में कन्वर्ट कर सकते हो, जैसे USB to mini USB, USB to type C। तो मेरे पास इस वक्त दो OTG हैं, एक है USB to mini USB और दूसरा है USB to type C। चलिए बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में कि इन OTG डिवाइसेस को यूज़ करके आप कौन-कौन से गैजेट्स अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट कर सकते हो। सबसे पहला डिवाइस है पेन ड्राइव। आपको पता होगा जो पेन ड्राइव है वो USB पोर्ट के लिए यूज़ होती है, USB पोर्ट में इंसर्ट होती है। तो USB पोर्ट जो होता है वो मोस्टली लैपटॉप या फिर आपको PC में देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप पेन ड्राइव को अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट करना चाहते हो तब आप इस OTG को यूज़ कर सकते हो। तो आप पेन ड्राइव में अपने फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को स्टोर करके रख सकते हो और जब आपको चाहिए तो आप OTG के थ्रू उसे कनेक्ट कर सकते हो अपने स्मार्टफोन से। तो ये एक बेटर ऑप्शन है जिससे आप अपनी पेन ड्राइव को PC, लैपटॉप के साथ साथ स्मार्टफोन से भी कनेक्ट कर सकते हो। अब बात करते हैं इस OTG के सेकंड यूज़ के बारे में। इसे यूज़ करके आप किसी भी keyboard को अपने स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर सकते हो और उसे यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपके पास PC या लैपटॉप अवेलेबल नहीं है और आप टाइपिंग सीखना चाहते हो, उसमें प्रैक्टिस करना चाहते हो, तो आप स्मार्टफोन में OTG लगाकर keyboard को यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से आप एक keyboard को इंसर्ट कर सकते हो अपने OTG के थ्रू अपने स्मार्टफोन में। इस keyboard के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक रिव्यू वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप टाइपिंग सीखना चाहते हो तो टाइपिंग मास्टर के ऑफिशियल साइट को यूज़ कर सकते हो। तो ये इस OTG का सेकंड यूज़ है। इसको यूज़ करके आप अपने स्मार्टफोन में किसी भी keyboard को यूज़ कर सकते हो और अपने स्मार्टफोन को ऐसे आउटपुट मॉनिटर यूज़ कर सकते हो। तो टाइपिंग की प्रैक्टिस करने के लिए आप टाइपिंग मास्टर की वेबसाइट पर जा सकते हो, वहाँ बहुत सारी गेम्स और कॉन्टेक्स्ट आपको देखने को मिलेगा जिसमें आप टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हो। तो ये इस OTG का सेकंड यूज़ था। इसे यूज़ करके आप किसी भी keyboard को अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट कर सकते हो। अब बात करते हैं इस OTG के थर्ड यूज़ के बारे में। इसे यूज़ करके आप किसी दूसरे स्मार्टफोन को या फिर फ़ोन को चार्ज भी कर सकते हो। कई स्मार्टफोन ऐसे आते हैं जिनमें ऑप्शन होता है कि वो दूसरे स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं, तो आप डेटा केबल को यूज़ करके इस OTG से कनेक्ट करके किसी दूसरे स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं। और इसी तरह चार्जिंग के अलावा आप फाइल ट्रांसफ़र भी कर सकते हो बिना किसी ब्लूटूथ के और बिना किसी शेयरिंग ऐप के। आप डायरेक्टली डेटा केबल को OTG से कनेक्ट करके फ़ाइल भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो जैसे इस वक्त मैंने डेटा केबल को OTG से कनेक्ट किया है और जियो फ़ोन में इंसर्ट किया है, तो उसको मैंने USB से मिनी USB OTG लगाई हुई है। तो इस तरह आप इस OTG की मदद से किसी भी USB पोर्ट को मिनी USB पोर्ट में कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये जो OTG है USB to mini USB, इसका प्राइस रुपीज़ थर्टी है, जिसे मैंने ऑफलाइन मार्केट से परचेज़ किया है। ऐसी OTGs आपको ऑफलाइन मार्केट से परचेज़ करनी चाहिए क्योंकि आपको वहाँ सस्ती मिलती हैं। ऑनलाइन मार्केट पे इसका रेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। तो ये इस OTG का थर्ड यूज़ था कि इसे यूज़ करके आप किसी दूसरे फ़ोन को चार्ज भी कर सकते हो और फाइल ट्रांसफ़र भी कर सकते हो।